Hello friends, welcome to you fitter techno channel. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे ITI fitter trade theory के सेकंड ईयर के मोस्ट इंपॉर्टेंट TOP 50 question को। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है आपके आईटीआई एग्जाम के लिए, तो इन क्वेश्चन को बारीकी से समझ लीजिए। तो चलिए देख ही लेते हैं। उससे पहले यदि आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो देखिए, फर्स्ट नंबर के क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि इलेक्ट्रोप्लेटिंग प्रक्रिया में एक्स क्या दर्शाता है। यहाँ पर एक फिगर दिया गया है जिसमें से एक्स लेटर से इंडिकेट किया गया है। बोला गया कि एक्स लेटर किसको इंडिकेट कर रहा है, तो ये इलेक्ट्रोप्लेटिंग प्रक्रिया का दिखाया गया है जिसमें से एक एनोड हो जाता है, एक कैथोड। लेकिन एक्स लेटर द्वारा जो पूछा गया है यह हमारे जॉब को दर्शाता है। ये हमारा जॉब दिखाया गया है, तो सेकंड ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। सेकंड नंबर के क्वेश्चन में भी फिगर से ही क्वेश्चन है, पूछा गया है एक्स भाग का नाम बताइए। तो यहाँ पर हमारा सिंपल जो नल होता है, सॉरी बाल्ब होता है, उसको दिखाया गया है। उसमें से एक्स लेटर से पूछा गया है कि यह किसको यहाँ पर दर्शा रहा है। यह किसको दर्शा रहा है हमारा, यह हमारा जो है पैकिंग के साथ स्टफिंग बॉक्स को दर्शा रहा है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं जिससे आप लोगों को परफेक्ट दिखाई दे। यहाँ पर थर्ड नंबर के क्वेश्चन में बोला गया है कि यूनिवर्सल कपलिंग का प्रयोग कहाँ पर किया जाता है। तो यूनिवर्सल कपलिंग का जो है प्रयोग हम ऑटोमोबाइल व्हीकल में करते हैं। तो यहाँ पर थर्ड ऑप्शन स्वचालित वाहनों में किया जाता है। क्लियर। नेक्स्ट फोर नंबर के क्वेश्चन में फिगर दिया गया है, बोला गया है कि चित्र में दिखाए गए इस प्लम्बर टूल का नाम क्या है। ये क्या है, हमारा चैन पाइप रिंच है। यहाँ पर हमारा फोर क्वेश्चन का बी ऑप्शन जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा, chain pipe wrench. Next question देख लेते हैं। 5 नंबर में पूछा गया है कि विभिन्न व्यास के दो पाइपों को जोड़ने के लिए किस प्रकार के फिटिंग का प्रयोग किया जाता है। यानी डिफरेंट डायामीटर के पाइप को जोड़ना है तो उसमें जोड़ने वाली युक्ति क्या कहलाएगी। विभिन्न व्यास के दो पाइपों को जोड़ने के लिए किस प्रकार के फिटिंग का प्रयोग किया जाएगा। तो यहाँ पर दिया गया है reducer, coupling, eccentric reducer, concentric reducer. तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, ए ऑप्शन हो जाएगा, रिड्यूसर। ये क्या होता है, ये अलग अलग व्यास के दो पाइपों को जो है जोड़ने में प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट देख लेते हैं, बोला गया है 6 नंबर में कि पाइप फिटिंग का नाम क्या है। यहाँ पर आपको एक फिगर दिया गया है, इस फिगर को बताना है कि यह किस फिटिंग, पाइप फिटिंग का कौन सा है। तो यहाँ पर 6 नंबर का जो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ये रिड्यूसर है। ये पाइप का व्यास कम है और इधर ज़्यादा है, यानी ये कम वाले को बढ़ा घटा कर कर रहा है, तो ये रिड्यूसर के अंतर्गत आ जाएगा जो अभी क्वेश्चन में पूछा गया था।
नेक्स्ट 7 नंबर में पूछा गया है कि हैक्साइंग के दौरान काटे जाने वाले पाइप को जितना संभव हो उतना वॉइस के पास रखें, मतलब पास क्यों रखा जाना चाहिए? क्या जंपिंग को रोकने के लिए, वाइब्रेशन को रोकने के लिए, मिस अलाइनमेंट से बचने के लिए, या फिर ब्लेड को टूटने से बचाने के लिए? तो 7 नंबर का जो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। एक्चुअल में होता क्या, मान लीजिए ये हमारा क्या है, वॉइस है इतना ऊंचाई में, और जाब को हमको क्या करना हो, जाब से लगभग 5 mm तक ही हम ऊपर उठाते हैं जब हमको फाइलिंग करना होता है, तो उस कंडीशन में ज़्यादा ऊंचाई तक नहीं रखना चाहिए जिससे वाइब्रेशन ना हो। तो वही पूछा गया है कि हैक्साइंग के दौरान, यहाँ पर हैक्साइंग बोला गया है, फाइलिंग नहीं, हैक्साइंग के दौरान काटे जाने वाले पाइप को जितना संभव हो उतना वॉइस के पास रखा जाए, इसलिए रखा जाता है क्योंकि वाइब्रेशन को रोका जाए। सेकंड ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं 8 नंबर का, यहाँ पर पूछा गया है कि जाब की टॉलरेंस क्या है। टॉलरेंस क्या होता है उसकी परिभाषा, जाब की अपर साइज और लोअर साइज, यानी high limit size minus low limit size equal हमारा टॉलरेंस आ जाता है। इसकी हाई लिमिट क्या हो जाएगी, 25.02 हो जाएगा, और लो लिमिट कितना हो जाएगी, 24.98 हो जाएगा, क्योंकि 0.02 दोनों में दिया गया है, तो क्या आ जाएगा, 0.04 हमारा आ जाएगा। तो यहाँ पर 0.04 मिलीमीटर हमारा हो जाएगा। ऑप्शन में क्या मिल जाता है, यहाँ पर थोड़ा सा मिस दिया हुआ है, 4 मिलीमीटर दिया हुआ है, 0.4 मिलीमीटर, 0.2, 0.8, 25.2 mm। तो यहाँ पर जो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा 8 नंबर का ए ऑप्शन अकॉर्डिंग टू इसके, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा 0.4 दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पर 0.04 होना चाहिए। क्लियर, तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट 9 नंबर में बोला गया कि मिलिंग फिक्सचर की आधारी प्लेट के निचले हिस्से पर टेंशन क्यों उपलब्ध कराए जाते हैं? तो क्यों कराए जाते हैं, फिक्सचर की उपयुक्त लोकेशन के लिए। डी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट 10 नंबर में पूछा गया है यहाँ पर कि ड्रिल जिग में उपलब्ध कराई गई ड्रिल बुशेस का उद्देश्य क्या है? क्या बेस प्लेट को सहारा देना, ड्रिल प्लेट को सहारा देना, कटिंग टूल को लॉकेट और गाइड करना, या फिर जाप की गति को बाधित करना। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर 10 नंबर का क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन, कि कटिंग टूल को लॉकेट और गाइड करना, ये हमारे ड्रिल जिग में उपलब्ध कराई गई ड्रिल बुश का कार्य होता है। क्लियर। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर दिया गया है फिगर और पूछा गया है कि फिक्सचर का नाम बताएं। एक यहाँ पर मिल जाता है नीचे इसका, तो कौन सा फिक्सचर है, वॉइस फिक्सचर, ठोस fixture, plate fixture, indexing fixture. तो यहाँ पर हमारा डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ये इंडेक्सिंग फिक्सचर के अंतर्गत आ जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर 12 नंबर में पूछा गया है एक्स भाग का नाम बताना है। तो देखिए इसको थोड़ा सा छोटा कर देते हैं ताकि आपको, ये हमारा क्या है, फास्ट एंड लूज पुल्ली का दिखाया गया है, जिसमें से ये क्या है, ड्रिवन शाफ्ट है। क्लियर। अब यहाँ पर एक्स लेटर ये दिया गया है, अब पूछा गया कि ये क्या है, तो ये हमारा क्या है, किसके अंतर्गत ये हमारा आ जाएगा। तो यहाँ पर हमारा क्राउन पुल्ली के अंतर्गत आ जाएगा, पुल्ली की क्राउनिंग को जो है दिखाया गया है। यहाँ पर थोड़ा सा टेपर जैसे दे दिया जाता है, तो इसे पुल्ली की क्राउनिंग कहा जाता है, ताकि बेल्ट जो है, पट्टा जो है हमारे पुल्ली के केंद्र में ही रहे। तो यहाँ पर हमारा ए ऑप्शन जो है 12 नंबर का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं 13 नंबर में बोला गया है, थोड़ा सा बड़ा कर दे, हेलिकल टेंशन स्प्रिंग का उद्देश्य बताएं। जो हेलिकल टेंशन होता है हेलिकल, तो उस स्प्रिंग का उद्देश्य क्या होता है, 13 नंबर के क्वेश्चन में पूछा गया है। तो हमारा क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन, तनाव भार का प्रतिरोध करने के लिए। गियर का चिन्हित भाग एक्स के तत्व का नाम बताएं। यहाँ पर एक सिंपल गियर का फिगर दिखाया गया है, जिसमें से क्या दिया गया है, यहाँ पर एक्सलेटर दिया गया है और बोला गया है कि ये जिसको इंडिकेट कर रहा है ये क्या है। तो देखिए इसमें मेनली तीन लाइनें बनती हैं। एक ये हमारा रूट सर्कल कहलाता है, ये हमारा क्रेस्ट सर्कल कहलाता है और ये हमारा पिच सर्कल कहलाता है। यहाँ पर हमारा जो एक्सलेटर इंडिकेट कर रहा है ये रूट सर्कल को इंडिकेट कर रहा है। तो यहाँ पर हमारा जो करेक्ट आंसर होगा रूट सर्कल। तो यहाँ पर 14 नंबर का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन हो जाएगा। रूट सर्कल को हम एडेंडम भी बोलते हैं और क्रेस्ट सर्कल को एडेंडम। तो यहाँ पर सी ऑप्शन जो है हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, एडेंडम वृत्त। यानी इसे हम जो है क्रेस्ट सर्कल भी बोलते हैं या फिर टॉप लैंड बोलते हैं, और इसको बॉटम लैंड या फिर रूट यानी जड़ वाला सर्कल बोलते हैं या डिडेंडम भी बोलते हैं। क्लियर। तो यहाँ पर हमारा सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट 15 नंबर में बोला गया है कि लंबी दूरी और अधिक मात्रा की ऊर्जा संचारण के लिए किस प्रकार के ड्राइव का प्रयोग किया जाता है। यानी जहाँ पर पुल्ली टू पुल्ली डिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा हो और अधिक मात्रा में पावर ट्रांसमिट करना हो तो उसके लिए किस ड्राइव का प्रयोग करेंगे? Belt drive, gear drive, rope drive या फिर चैन ड्राइव। तो यहाँ पर 15 नंबर का जो करेक्ट आंसर निकल के आएगा रोप ड्राइव निकल के आएगा। इसका एग्जाम्पल आप लिफ्ट वगैरह में देखते हैं कैसे जो है क्रेन वगैरह में रोप ड्राइव का प्रयोग किया जाता है, तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट बोला गया है कि यहाँ पर चित्र में दिखाए गए कपलिंग के प्रकार का नाम बताएं। ये हमारा कपलिंग दिखाया गया है, ये किस कपलिंग के अंतर्गत आता है? यह हमारे प्लेट कपलिंग के अंतर्गत आ जाएगा। ए ऑप्शन जो है करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट देखते हैं 17 नंबर में बोला गया है कि की से आप क्या समझते हैं। की का मतलब है जो हमारी की होती है चाबियां, उनसे पूछा गया है, तो उनसे आप क्या समझते हैं? क्या यह भागों को जोड़ने के लिए प्रयोग में लाया जाने वाला उपकरण है, या फिर बल को संचारित करने के लिए प्रयोग में लाया जाने वाला उपकरण, गतिमान भागों को रोकने वाला, या फिर गतिमान भागों को हटाने वाला उपकरण। तो इसका 17 का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बल को, टार्क को संचारित करने में प्रयोग किया जाने वाला उपकरण है। क्लियर। नेक्स्ट देखते हैं 18 नंबर में। 18 नंबर में यहाँ पर बोला गया है कि ऊर्जा संचरण यानी पावर ट्रांसमिशन में सबसे कम फिसलने वाली बेल्ट को क्या कहा जाता है, यानी जिसमें कम फिसलन हो, स्लिपेज कम हो, पावर लॉस कम हो, वह कौन सी है? क्या वह V belt, flat belt, link belt या फिर रिब्ड टाइप बेल्ट। यहाँ पर हमारा 18 नंबर का जो करेक्ट आंसर निकल के आएगा भी बेल्ट निकल के आएगा। नेक्स्ट बोला गया कि जिब हेड की का टेपर अनुपात क्या होता है, यानी जो हमारी जिब हेड की होती है तो उसमें टेपर दिया जाता है, लेकिन उसका टेपर का रेशियो क्या होता है, अनुपात क्या होता है। तो यहाँ पर हमारा डी ऑप्शन में करेक्ट आंसर मिल जाता है, 100 में 100, यानी 1:100 का रखा जाता है। नेक्स्ट 20 नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं। 20 नंबर में क्या बोला गया है कि शाफ्टों के बीच बहुत ही कम दूरी के लिए किस प्रकार की बेल्ट का उपयोग किया जाता है, यानी जहां पर दूरी कम हो उस पर किस प्रकार के बेल्ट का उपयोग करेंगे, तो वहां पर हम भी बेल्ट का प्रयोग करते हैं। ए ऑप्शन 20 नंबर का करेक्ट आंसर हो जाएगा। 21 नंबर में यहाँ पर पूछा गया कि किस प्रकार की बेल्ट ड्राइव के उपयोग से ड्रिवन शाफ्ट ड्राइव शाफ्ट की विपरीत दिशा में घूर्णन होता है या करने लगेगा, कौन सा है? Slip belt drive, step drive, open belt drive या फिर क्रॉस बेल्ट ड्राइव। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Cross belt drive. 21 का जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्रॉस बेल्ट ड्राइव में कुछ मान लीजिए ये हमारा ए पुल्ली है और ये हमारा बी पुल्ली है। तो इसमें कुछ इस तरह से किया जाता, मान लीजिए यहाँ से स्टार्ट किया गया, ये ऐसे ये ऐसे बनता है। तो इसका रोटेशन मान लीजिए यदि ऐसा है, इस दिशा में है, तो इसका कैसा बन जाएगा, कुछ इस दिशा में बन जाएगा, एक दूसरे के विपरीत हो जाते हैं। नेक्स्ट 22 नंबर में देखते हैं। 22 में पूछा गया कि ज्वाइंट के प्रकार को बताइए। तो यहाँ पर हमारा क्या दिखाया गया है, ये कुछ इस तरह से इसमें लाइनें बनेंगी, ये हमारा जिग जैग टाइप का कहलाएगा। और बाकी इसमें डबल प्लेटें हैं और उसके ऊपर कवर लगाया गया है। क्लियर, यहाँ से आप देख सकते हैं कितने कवर हैं। ये हमारी एक प्लेट हो जाती है, एक प्लेट ये, यानी मान लीजिए ये ए प्लेट हो गई और ये बी प्लेट हो गई, और इन दोनों को जो है एक कवर दो कवर दो कवर से जोड़ा गया है। यानी ये कौन सा ज्वाइंट कहलाएगा हमारा, तो 22 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो सी ऑप्शन हो जाएगा, डबल स्ट्रेप बट ज्वाइंट। क्या? Double strap butt joint. यहाँ पर एक दूसरे से सटाया गया है, एक दूसरे के ऊपर चढ़ाया नहीं गया है, इसलिए बट ज्वाइंट हो जाएगा। और डबल स्ट्रेप क्यों होगा, एक और दो, दो यहाँ पर जो है कवर चढ़ाए गए हैं, तो सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं 23 नंबर में क्या बोला गया है कि उपलब्ध चैन उच्चालक यानी होस्ट का सबसे कम प्रभावी पर सबसे अधिक साधारण प्रकार क्या है। तो 23 का जो करेक्ट आंसर निकल के आएगा ए ऑप्शन ही, डिफरेंशियल उच्चालक जो है correct, differential hoist correct answer हो जाएगा। 24 नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं। 24 में क्या पूछा गया है, यहाँ पर बोला गया है रोप बाइंडिंग शब्दावली के अनुसार लूप शब्द का अर्थ क्या है। लूप जो रोप की बाइंडिंग की जाती है तो उसमें लूप जो वर्ड यूज किया जाता है वह किसके लिए है? क्या वह रस्सी को बांधना, रस्सी को मोड़ना, रस्सी की फास्टनिंग या फिर खाड़ी के पार्श्व में क्रॉसिंग द्वारा बनाया गया टर्न है। तो क्या करेक्ट आंसर हो जाएगा 24 नंबर का? यहाँ पर जो 24 नंबर का हमारा करेक्ट आंसर निकल के आएगा तो डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर 25 नंबर में क्या बोला गया कि भारी ड्यूटी होस्टिंग के लिए किस रस्सी का उपयोग किया जाता है? Wire ropes, yarn ropes, cotton ropes या फिर मनीला रोप्स। तो यहाँ पर 25 नंबर का ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, वायर रोप्स का प्रयोग किया जाता है भारी ड्यूटी के लिए। हाइड्रोलिक सिस्टम में अत्यधिक दाब के विरुद्ध कौन सा वाल्व सुरक्षा प्रदान करती है? यानी हाइड्रोलिक सिस्टम की बात की गई है तो सबसे अच्छा वाल्व की बात की गई है, कौन सा सही सेफ्टी प्रदान करेगा। तो यहाँ पर सी ऑप्शन में मिल जाता है रिलीफ वाल्व, ये जो है सबसे अच्छा सुरक्षा प्रदान करेगा। Next question, hydraulic system reservoir में चिन्हित एक्स भाग का नाम क्या है? यहाँ पर एक्स लेटर दिया गया है तो इस एक्स का मतलब क्या है?
क्या यह एयर फिल्टर है या फिर सेक्शन लाइन है? ये हमारा जो है सेक्शन लाइन के अंतर्गत आ जाएगा। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं 28 नंबर में कि चित्र में दिखाए गए रिबिटिंग टूल का नाम बताएं। यहाँ पर जो रिबिटिंग टूल दिखाया गया इसका नाम बताना है कि यह क्या है। यह हमारा ड्रिफ्ट है जो कि क्या कर रहा है, ये पहले से किए गए होल को अलाइन कर रहा है, सेंटर में कर रहा है। Clear, A option correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं 29 नंबर में बोला गया कि किस प्रकार के रिबिट बेहद मजबूत होता है और भारी निर्माण कार्य में प्रयोग में लाया जाता है। पैन हेड रिबिट, तो एग्जैक्ट जो मजबूती की बात की जाए तो यहाँ पर 29 का ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। निर्माण कार्य कंस्ट्रक्शनल वर्क में इसका प्रयोग किया जाता है भारी कार्यों में। क्लियर। नेक्स्ट बोला गया कि चित्र में दिखाए गए रिबिट का नाम बताइए। ये हमको रिबिट दिखाया गया है जिसका पूरा ये डायमीटर दिया गया है, ये 2D हो जाएगा, ये 0.2D इसके हेड की ऊंचाई हो जाएगी। ये कौन सा रिबिट है इस ये पूछा गया है। तो यह हमारा कौन सा रिबिट है, ये फ्लैट हेड रिबिट के अंतर्गत आ जाएगा। ए ऑप्शन जो है हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बोला गया कि एयरक्राफ्ट उद्योग में किस प्रकार के रिबिट का प्रयोग किया जाता है, यानी जो एयरक्राफ्ट वगैरह होते हैं तो उसमें पाप रिबिट का प्रयोग किया जाता है। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। 32 में बोला गया कि दिए गए चित्र में क्लच के प्रकार का नाम बताइए। ये कौन सा क्लच हमको दिखाया गया 32 नंबर के क्वेश्चन में, ये हमारा सेंट्रीफ्यूगल क्लच के अंतर्गत आ जाता है। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। 33 नंबर में पूछा गया है कि लुब्रिकेंट का क्या उद्देश्य होता है, लुब्रिकेंट किस उद्देश्य से प्रयोग किया जाता है। घर्षण में वृद्धि करता है तो रंग हो जाएगा, मशीन की क्षमता में सुधार लाता है, लोडिंग क्षमता को बढ़ाता है या फिर गतिमान तत्वों की गति को बढ़ाता है। तो करेक्ट आंसर 33 का जो ऑप्शन नंबर बी हो वह करेक्ट हो जाएगा, मशीन की क्षमता में सुधार लाता है। क्लियर। 34 नंबर में पूछा गया कि चित्र चिन्हित भाग एक्स का नाम बताइए। ये एक्स किसको इंडिकेट कर रहा है? जो हमारे मेंटेनेंस होते हैं उसमें एक होता है डेली, एक होता है वीकली, एक मंथली और एक शेड्यूल के हिसाब से होता है। तो ये किसके अंतर्गत आएगा? ये जो 4 ऑप्शन में दैनिक, साप्ताहिक, मासिक या फिर आवृत के लिए सूची। तो 34 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। यदि ये जिस वर्कशॉप में लगा हुआ है इसका मतलब उसमें एक शेड्यूल डाल दिया जाता है तो उस शेड्यूल के अंतर्गत होता है। बाकी ये हमारा क्या है, डेली का हो जाता है, ये साप्ताहिक और ये मंथली का हो जाता है।
नेक्स्ट 35 नंबर में पूछा गया कि मशीन उपकरण पर किए जाने वाले ज्यामितीय परीक्षण का क्या उद्देश्य है। तो यहाँ पर 35 का जो करेक्ट आंसर निकल के आएगा डी ऑप्शन, लगाई गई मशीनों की परिशुद्धता के ग्रेड की जांच करना। देखिए यहाँ पर डायरेक्टली हम क्वेश्चन के आंसर की ओर चलते हैं ताकि आपका भी समय लॉस ना हो। नेक्स्ट बोला गया 36 नंबर में कि गियर का नाम बताएं। यहाँ पर जो गियर दिया गया है इस गियर का आपको नाम बताना, क्या यह स्पर गियर है, मीटर गियर है, बेवल गियर है या फिर हाइपोइड गियर है। तो ये कौन सा गियर है? यह हमारा स्पर गियर के अंतर्गत आ जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं 37 नंबर में बोला गया है यहाँ पर कि सतह को सख्त करने की यानी हार्ड करने की प्रक्रिया में विकर्ण और विरूपण नाइट्राइडिंग साल्ट बाथ में क्यों नहीं होता? तो क्यों नहीं होता? क्रिटिकल तापमान से कम तापमान पर गर्म करना। सेकंड ऑप्शन जो है इसका 37 का करेक्ट आंसर हो जाएगा। 38 नंबर देखते हैं क्या बोला गया 38 में कि बेरियम कार्बोनेट को पैक कार्बोराइजिंग प्रक्रिया में सतह को सख्त यानी हार्ड करने के लिए क्यों मिलाया जाता है? तो क्यों मिलाया जाता है? प्रक्रिया की गति बढ़ाने के लिए। यहाँ पर 38 का ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बोला गया है कि अग्निशमन की कौन सी प्रचालन पद्धति को दिखाया जा रहा है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं फिगर में कौन से प्रचालन को, लक्ष्य, स्वीप, निचोड़ना या फिर पिन को खींचना। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? 39 नंबर का सी ऑप्शन निचोड़ना हो जाएगा, यानी उससे जो है दबा रहे हैं ताकि उससे जो मतलब गैस भरी हुई है तो वह बाहर निकले। नेक्स्ट चित्र में दी गई अग्नि की श्रेणी का नाम बताइए। अब यहाँ पर आपको श्रेणी से कैसे पता चलेगा कि किस श्रेणी के अंतर्गत आएगी? तो यह श्रेणी डी के अंतर्गत आएगी, क्योंकि यहाँ पर आपको एक प्लग मिल जाता है जिससे आपको यहाँ पर एक वायर जुड़ा हुआ है, यानी पता चलता है कि ये इलेक्ट्रिक में आग लगी हुई है। तो इलेक्ट्रिक उपकरण को क्लास डी के अंतर्गत रखते हैं। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं हार्ड सोल्डरिंग का गलनांक बिंदु कितना होता है। तो हार्ड सोल्डरिंग का गलनांक जो होता है 450 डिग्री सेल्सियस से अधिक होता है। यहाँ पर 41 का जो है डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। और सॉफ्ट सोल्डर का 450 से नीचे होता है। नेक्स्ट देखते हैं चित्र में किस प्रकार की वेल्डिंग क्रिया को दिखाया गया है। यहाँ पर एक वेल्डिंग प्रक्रिया दिखाई गई है जिसमें पूछा जा रहा है कि कौन सी वेल्डिंग प्रक्रिया को दिखाया गया है। यहाँ पर जो है ब्रेज वेल्डिंग प्रक्रिया को दिखाया गया है। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं 43 नंबर में पूछा गया है कि ब्रेजिंग से पूर्व फेरस धातु को साफ करने के लिए किस वस्तु का प्रयोग किया जाता है? क्या मिट्टी के तेल का प्रयोग करते हैं? तो एग्जैक्ट मिट्टी के तेल का ही प्रयोग किया जाता है, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट 44 नंबर में बोला गया है कि आंतरिक बेलनाकार सतहों के लिए लैपिंग टूल में स्लिट्स यानी स्लॉट्स क्यों उपलब्ध कराए जाते हैं, इस कट जो होते हैं क्यों उपलब्ध कराए जाते हैं? तो इसका कारण होता है विस्तारण के लिए। नेक्स्ट बोला गया है किस धातु का गलनांक बिंदु तापमान 3380 डिग्री सेल्सियस होता है और इसे पतली तार में भी बदला जाता है? तो वह होता है टंगस्टन। टंगस्टन का जो गलनांक होता है तो वह लगभग 3380 डिग्री सेल्सियस के समथिंग होता है। सी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं 46 नंबर में क्या बोला गया है कि गैल्वेनाइज आयरन सीट को किस मिश्रित धातु से ढका जाता है? तो जिंक से ढका जाता है। यहाँ पर बी ऑप्शन 46 का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बोला गया है कि कॉपर और टिन की मिश्र धातु से व्याप्त धातु का नाम बताएं, यानी कॉपर और टिन को मिला दें तो कौन सी धातु बनेगी? तो कॉपर और टिन को मिलाने पर जो धातु बनेगी वह हमारी ब्रॉन्ज होगी, कांसा। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट 48 नंबर में बोला गया कि एयरक्राफ्ट उद्योग में एल्युमिनियम का प्रयोग व्यापक रूप से क्यों किया जाता है, यानी अधिक प्रयोग किया जाता है, लेकिन क्यों, क्या रीजन है? क्योंकि यह हल्का होता है इसलिए। तो इसका मेन रीजन यही होता है कि यह हल्का होता है। तो 48 का फर्स्ट ऑप्शन ही करेक्ट हो जाएगा। 49 नंबर में बोला गया कि पेंट के निर्माण में किस धातु का प्रयोग किया जाता है? तो जब पेंट का निर्माण किया जाता है तो लेड का प्रयोग मोस्टली किया जाता है। नेक्स्ट एंड आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि जंग से बचाव के लिए कैलोराइजिंग प्रक्रिया में किस पाउडर का प्रयोग किया जाता है? तो कैलोराइजिंग जो प्रक्रिया होती है उसमें एल्युमिनियम पाउडर का प्रयोग किया जाता है। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोगों ने टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चन को डिस्कस किया। यदि वीडियो से इन्फॉर्मेशन मिली तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड सर्किल में, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching and bye bye.